Tatkal News Live के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।
अब बात ये बड़ा महत्वपूर्ण है। आगे मैं आपको थोड़ा पढ़ के इसलिए सुना रहा हूं कि जो हमने तैयार किया है नोट, तो उसका एक, क्या अडानी घोटाले की जांच नहीं होनी चाहिए? मैं ये पूछना चाहता हूं। क्या ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी नहीं बिठाना चाहिए? और ये नई प्रथा नहीं है, तीन चार पांच दफा पार्लियामेंट में ऐसी घटनाएं घटी है। फिर क्या एलआईसी का पैसा जो अडानी की कंपनियों में लगा है उसकी गिरती कीमतों पर सवाल उठाना नहीं चाहिए? क्या एसबीआई और दूसरे बैंकों द्वारा अडानी को दिए गए बयासी हजार एटी टू थाउजेंड करोड़ लोन के बारे में सवाल नहीं पूछना चाहिए? क्या ये नहीं पूछना चाहिए कि अडानी के शेयरों में बत्तीस प्रतिशत से ज्यादा गिरावट के बावजूद एलआईसी और एसबीआई का 524 करोड़ अदानी या पीओ क्यों लगाया गया? ये तो पूछना चाहिए। जनता का पैसा इसमें लगा हुआ है, हर एक की जिंदगी उसमें है। फिर क्या ये नहीं पूछना जा, पूछ, पूछा जाना चाहिए कि एलआईसी और एसबीआई के शेयरों की कीमत शेयर बाजार में एक लाख करोड़ से ज्यादा क्यों गिर गया? और दूसरा प्रश्न, क्या ये नहीं पूछना चाहिए कि टैक्स हेवन से अडानी की कंपनियों में आने वाला हजारों करोड़ रुपया किसका है? क्या ये पूछना गलत है कि मोदी जी ने अडानी के एजेंट के तौर पर श्रीलंका और बांग्लादेश में ठेके दिलवाए? ये तो पत्रिका में आया था और सबको मालूम है। जब हमने अंदर भी कहा, बाहर, उस वक्त कोई पूछे नहीं, और ये सबको भी मालूम है। क्या यह सच है कि फ्रांस की टोटल गैस ने अडानी की कंपनी में होने वाले 50 बिलियन अमेरिकी डॉलर के निवेशन को जांच पूरी होने तक रोक दिया है? ये भी हम पूछना है। क्या दुनिया के सबसे बड़े share investor Norway sovereign fund ने 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर के अदानी के सारे शेयर बेच दिए हैं? क्या ये पूछना भी गलत है?
क्या एमएससीआई ने अडानी की कंपनियों की रैंकिंग गिरा दी है? ये क्यों? ये भी पूछना गलत है। क्या Standard Chartered, Citi Group, Credit Suisse ने अडानी के डॉलर बॉन्ड्स पर लोन देना बंद कर दिया है? क्या ये पूछना भी गुनाह है? क्या डाउ जोन्स ने अडानी की कंपनी को सस्टेनेबिलिटी इंडिसेस से हटा दिया है? और तो फिर भी मोदी सरकार अडानी की जांच क्यों नहीं कर रही और इसको जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की इंक्वायरी क्यों नहीं होना चाहिए? क्या कारण है कि मोदी जी और पूरी सरकार संसद में अडानी शब्द भी नहीं बोलने देती? और ये अडानी फर्म्स के नाम है ना, सिर्फ एंटरप्रेनर्स बोले तो मालूम नहीं होता किसका कोई एंटरप्रेनर्स है, सिर्फ कंपनी बोले तो भी मालूम नहीं होता। हमको ये बोलना ही पड़ेगा कि Adani company, Adani enterprise, Adani infrastructure. तो आप नाम ही वैसा रख लिए हैं और काम भी वैसा आपका है, तो मैं क्या बोलूं? तो इसलिए बोलना ही पड़ता। क्या कारण है कि RBI, SEBI, ED, SPIO, corporate affairs ministry, income tax, CBI सबको क्या लकवा मार दिया? क्या दिख रहा नहीं उनको? क्या सिर्फ दूसरे लोग ही दिखते हैं? इतने घोटाले होने के बावजूद ये संस्थाएं क्यों चुप बैठी? इसीलिए ये हम, हमारा काम है कि सरकार को पूछना। जनता ने हमको चुन के भेजा है, हमारी जिम्मेदारी होती है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जनता के पैसे की हिफाजत भी करे, उनके हकूक का रक्षण भी करे और जो घोटाले हो रहे हैं देश में, इसका परिणाम जो आम जनता पे हो रहा है उसके बारे में पूछना हमारा फर्ज होता है। लेकिन हमको उन्होंने वहां पर ना कमेटी बिठाने की कहीं सम्मति दी या हमारे को कहने के लिए भी नहीं दिए। यहाँ तक कि जो जो सवाल हमने उठाने की कोशिश की उसको भी वहाँ पर बोलने की एक इजाज़त नहीं मिलने की वजह से हमारे लोग बहुत से वहाँ पर एजिटेट हो गए और वहाँ पर डिमांड किया कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बिठाओ, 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 तो उन्होंने नहीं सुना।